राधे राधे, मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं Capital TV के विशेष कार्यक्रम कालचक्र में, जहां आप सभी मुझसे जुड़ते हैं, जानते हैं अपने आने वाले दिन में घटने वाली घटनाओं के विषय में, और साथ ही क्या खास है कल के दिन में सनातन धर्म से जुड़ा हुआ ये भी आपको जानने को मिलता है, और साथ ही पंचांग, तिथि, वार, नक्षत्र, मुहूर्त सब कुछ। तो आइए आरंभ करता हूं मैं आज भी 13 जून सन 2023 दिन मंगलवार, आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट प्रातः काल तक और रेवती नक्षत्र तीन बजकर छियालीस मिनट मध्याह्न काल तक रहने वाला है। बात कर लें चंद्रमा जी की, तो आज के दिन भगवान चंद्र तीन बजकर छियालीस मिनट तक मीन राशि में रहेंगे, उसके बाद मेष में प्रवेश कर जाएंगे। और राहु काल की बात करूं तो तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक सायं में राहु काल रहने वाला है और गुलिक काल नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक प्रातः काल में और अभिजीत मुहूर्त ग्यारह इकतालीस से बारह छत्तीस तक रहने वाला है मध्याह्न काल में। ये था हमारा आज का पंचांग। अब जानते हैं खास क्या है, तो आज से पचक समाप्त हो जाएंगे और पंचक समाप्त हो जाएंगे तीन बजकर छियालीस मिनट से। सर्वार्थ सिद्ध योग है, परंतु साथ में मृत्यु बाण भी है, तो उसका भी ध्यान आपको रखना होगा अगर कोई बहुत शुभ कार्य कर रहे हैं तो। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के दिन मेष राशि के जातकों का जीवन कैसा रहने वाला है। मेष राशि के जातकों के लिए आज के दिन मिले जुले परिणाम है। आर्थिक तौर पर तो दिन बढ़िया होगा, पैसा खर्च जरूर होगा, पर शाम तक रिकवर हो जाएगा। खर्च पे अगर नियंत्रण कर लेंगे तो सब बढ़िया ही बढ़िया हो जाएगा। भाग्य भी आपका साथ देगा कहीं ना कहीं दिन के अंतिम छोर पर और आपकी समस्याएं सुलझ जाएंगी। अगली राशि वृषभ के विषय में बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज के दिन प्रातः प्रसन्नता के साथ होगी और दिन अस्त होते होते पैसे का मसला जो है आपके परिवार में समस्या का कारण बन सकता है, तो उसको थोड़ा सा सुलझाने का प्रयास करें, खर्च को लेकर थोड़े से नियंत्रण रखें और निवेश बहुत सोच समझ कर करें, उधार तो किसी को दे ही मत। अगली राशि हमारी जो है मिथुन, उनके विषय में चर्चा कर लें। मिथुन राशि के जातकों को आज के दिन बचना चाहिए किसी से उलझने से, क्योंकि आप किसी से उलझेंगे और आपके जीवन की समस्याएं बढ़ जाएंगी और आपको उस व्यक्ति के सामने खुद को छोटा महसूस करने की जो स्थिति है उसका सामना करना पड़ेगा। और अगर आप इससे बचते हैं तो जीवन में प्रसन्नता और कार्य सिद्धि दोनों आपको मिलेगी, आपके काम भी बन जाएंगे और आप खुश भी रहेंगे। अगली राशि हमारी जो है कर्क राशि, उसकी चर्चा कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों को आज के दिन आर्थिक तौर पर जीवन में सफलता का स्वाद चखने को मिलेगा और साथ ही कार्य भी आपके पूरे होंगे और उसका क्रेडिट भी आपको मिलेगा। हो सकता है थोड़े से उतार चढ़ाव का सामना करना पड़े मध्याह्न काल तक, लेकिन उसके बाद में चढ़ाव जीवन में मिलेगा और आप आगे बढ़ते जाएंगे। अब बात करते हैं अगली राशि सिंह के विषय में। सिंह राशि के जातकों को आज के दिन सभी प्रकार के सुख मिल सकते हैं, पर किसी बुरी स्थिति में फंसने के कारण किसी दुर्घटना का भी शिकार आपकी राशि के जातक हो सकते हैं, जो आपको शारीरिक तौर पर चोटिल कर जाए और किसी रोग जैसी स्थिति आपको दे जाए। अगली राशि हमारी जो है कन्या, उनके विषय में चर्चा कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों को आज के दिन जीवन में विघ्न बाधाओं का सामना करना होगा। सुख भले ही जीवन में थोड़ा सा था पिछले दो चार दिन से, पर अब आज का दिन आपके जीवन में नई बाधाएं लेकर आएगा, नए विघ्न लेकर आएगा, जिससे आपका मन भी खिन्न हो सकता है और आप किसी अनजान समस्या में फंस सकते हैं। तो थोड़ा सा सावधानी रखें, सुख में डूब करके अपनी समस्याओं को इग्नोर ना करें। अगली राशि जो हमारी तुला है, उसके विषय में चर्चा कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों का आज का दिन बहुत अच्छा है। जीवन में सुख भी मिलेगा और समस्याओं का समाधान भी होगा। सुख परिवार का होगा, संतान का होगा, व्यापार का होगा और आर्थिक लाभ का भी सुख आपको आज के दिन मिलने वाला है। अगर शारीरिक समस्याएं थी तो उनको आज जल्दी सुलझाने का प्रयास करिए, क्योंकि अभी सुलझा लिया तो सुलझ जाएंगी, वरना बाद में भरोसा नहीं। अगली राशि जो हमारी है वृश्चिक, उसके विषय में चर्चा करते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों को आज के दिन विरोध का सामना करना पड़ सकता है, पर आक्रामक होकर किसी को जवाब देना आपके लिए नुकसान का कारण बन सकता है और आपकी शारीरिक स्थितियों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। स्थिरता लाएं अपने अंदर और अपने निर्णय के अंदर और अपनी बातचीत के अंदर, निश्चित तौर पर आपकी सफलता आपको मिल जाएगी, वरना विरोध और समस्याएं आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी। अगली राशि जो हमारी है धनु, उनके विषय में चर्चा कर लेते हैं। धनु राशि के जातकों को आज के दिन डर के कारण कुछ समस्याएं होंगी, जैसे कि शारीरिक तौर पर, और समस्याएं नहीं, उनका जो डर था उनकी थकावट को लेकर, बहुत समय से लगातार काम करने की वजह से थकावट हो गई थी और वो आज के दिन आपके चेहरे पर दिख सकती है और वो आपको शारीरिक तौर पर बुरी स्थिति में फंसा सकती है। पर समाज में आज के दिन आपका कद बढ़ेगा, क्योंकि आप अपने शत्रुओं पर विजय पाएंगे और आप अपने शत्रुओं को उनका स्थान दिखा देंगे जीवन में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारी अगली राशि मकर के विषय में। मकर राशि के जो जातक हैं, अपने जीवन साथी और संतान से विवाद में उलझ करके आज के दिन समस्या में फंस सकते हैं। और अगर संतान और जीवन साथी से उलझेंगे नहीं तो आर्थिक समस्याएं तो जीवन में चलेंगी, व्यापार थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, पर सामाजिक प्रतिष्ठा आपकी बढ़ जाएगी। पर आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा पर प्रभाव पड़ जाएगा अगर आपने जो है विवाद किया आज के दिन। अगली राशि हमारी जो है कुंभ, उसके विषय में चर्चा कर लें। कुंभ राशि के जातकों को आज के दिन आर्थिक स्थितियां मिली जुली मिलने वाली हैं। व्यापार ठीक ठाक चलेगा, पैसा आएगा भी, पैसा जाएगा भी। हाँ, थोड़ा सा आएगा ज्यादा, जाएगा कम, क्योंकि दिन के अंतिम छोर पर पैसा आना है, जाना नहीं है। और साथ ही सामाजिक स्थितियां भी आपकी बेहतर रहने वाली हैं, उनको लेकर के भी आप निश्चिंत रहें। अगली राशि और अंतिम राशि मीन के विषय में चर्चा करते हैं। मीन राशि के जातक आज के दिन सावधान रहें अपने शत्रुओं से, क्योंकि अगर आपको जीवन में आज के दिन कोई परेशानी में डाल सकता है तो आपके शत्रु हैं।
क्योंकि आपके शत्रु ही आपकी समस्या का मुख्य कारण है। अन्यथा आपका भाग्य अभी तक आपके साथ था। आर्थिक स्थितियां थोड़ी सी बिगड़ सकती हैं, अपने शत्रुओं से सावधान रहें और निवेश तो कतई ना करें किसी ऐसे व्यक्ति के कहने पर जो कभी आपसे बुराई मानता था। बचिए। तो यह था हमारा आज का कार्यक्रम। अगर अब जानते हैं, आगे बढ़ते हैं हमारे आज के महा उपाय के बारे में, क्या करने से आपके सितारे आपके पक्ष में होंगे। तो आज मंगलवार का दिन है, साथ ही अश्वनी नक्षत्र है, तो जाइए हनुमान जी के सन्मुख और उनके पास जाकर के इस चौपाई के ग्यारह बार जप कर लीजिए। कौन सी चौपाई है? कवन सुकाज कठिन जगमाही, जो नहीं होई तात तुम पाही। ऐसा कौन सा कठिन काज है जो हनुमान जी नहीं पूरा कर सकते हैं? कहिए उनसे, वो निश्चित तौर पर आपके जीवन के सभी कामों को पूरा कर देंगे। तो यह था हमारा आज का कार्यक्रम। हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल पुनः मुलाकात होगी। राधे राधे।